और एक और रूसो ने जो एक बात कही थी, मैं उसको आपको कोट करना चाह रहा हूं कि अगर लंबे समय तक, अगर लंबे समय तक कोई भी व्यक्ति या कोई भी संगठन और अगर लगातार असफलता मिलती रहे तो असफलता स्वीकार करने की आदत पड़ जाती है। ये एक बड़ा खतरनाक ट्रेंड है। जैसे कि मैं उसको अगर मैं बहुजन समाज पार्टी के संगठन पर अप्लाई करूं तो मैं देखता हूं कि 2012 में असफलता मिली, फिर 2014 में सफलता मिली, फिर 2017 में असफलता मिली, फिर 2019 में असफलता मिली और फिर 2022 में। कहने का मतलब 2012 से 2022 तक 10 साल लगातार असफलता मिली है। ये सच हमें स्वीकार करना पड़ेगा। और कहीं हम अगर हमने करेक्टिव एक्शन नहीं लिया तो कहीं हम वो जो रूसो वाली बात तो कहीं कहीं असफलता को एंजॉय तो नहीं करने लगे, कहीं असफलता का आनंद तो नहीं लेने लगे। नहीं, अब हमें कुछ हटके करना होगा। हटके करने का वक्त आ गया है। The theory of, जिसको कहते हैं ना डायलेक्टिक, डायलेक्टिक्स जिसको कहते हैं, उसमें है क्या कि अगर, अगर आप असफलता स्वीकार कर लेते हैं तो फिर आप काम करने के तरीके बदलेंगे। मान्यवर कांशीराम साहब ने भी कहा था, उद्देश्य नहीं बदलना है। अगर आपको असफलता मिलती है तो उद्देश्य मत बदलो, काम करने के तरीके बदलो। तो अब हमें काम करने का तरीका बदलना होगा।
लेकिन वो बदला नहीं जा रहा ना सर, दिक्कत वही है ना।
अ, बदला जा रहा है। उसमें फिर एक और उदाहरण मैं आपको देना चाहूंगा, पॉल फेरेरो का। पॉल फेरिया जो एक ब्राजील के चिंतक हैं, पॉल फेरेरो, उन्होंने किताब लिखी है। किताब का नाम है the pedagogy of oppressed, वंचित लोगों का, सताए हुए लोगों का शिक्षा शास्त्र। वो उसमें एक चीज बताते हैं कि अगर जो सताए हुए लोग का शिक्षा शास्त्र क्या कहते कि कुछ लोग आपकी टांग खींचने लगते हैं। जिस सताए हुए लोग, ये ऑपरेस्ड लोग कभी अपनी तरफ से इनिशिएटिव नहीं लेते, और अगर उनमें से कोई लेता है इनिशिएटिव, अगर कोई इनिशिएटिव लेता है तो उसकी टांग खींचने लगते हैं। जैसे आज पिछले 10 साल से बहन मायावती जी की बहुत सारे बहुजनों के ही संगठन खींच रहे थे, आ, आ, अब ज्यादा खींचेंगे।
लेकिन अब ज़्यादा हो गए हैं।
वो क्यों खींचते हैं? अगर हम इस चीज को अंडरस्टैंड कर लें, पेडागॉगी ऑफ ऑपरेस्ड। तो वो है क्या कि ये टांग खींचते क्यों हैं? वो इसलिए खींचते हैं कि हम नहीं कर पाए, उन्होंने कभी कुछ काम किया होगा और वो सफल नहीं हुए तो असफल हुए। तो जब जब जो जो असफल हुए तो वो कहते तुम भी असफल हो जाएगा, तू भी मत कर, तू भी मत कर, तुम भी सफल नहीं हुए, तुम भी सफल नहीं हुए। This is called para pedagogy of oppressed, जो ये पाल फेरोरे ने कहा है, असफलता का शिक्षा शास्त्र। और तो यहाँ भारत में वो अप्लाई हो रहा है बहुजनों पे, और वो अप्लाई, लेकिन लेकिन मैं यहाँ इस चीज को यहाँ काटना चाहूँगा, इसी बात को जो मैंने कही है, ये तो वहाँ कही ना, मान्यवर काशीराम साहब ने ये करके दिखाया कि हम कैसे शासक बन सकते हैं, हम सफल कैसे बन सकते हैं, जो कि 50 साल के इतिहास में कभी नहीं मिला। बाबा साहब अंबेडकर के टाइम पे नहीं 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 हम नहीं शासक बन सकते, और नहीं हो सकत नहीं, हो सकत नहीं, हो सकत नहीं, ऐसा नागपुर के लोग, ऐसा महाराष्ट्र के लोग कहते थे। तो मान्यवर काशीराम साहब आए, दिल्ली आए, वो कहते हो सकत नहीं, पंजाब गए, वो वहाँ भी नहीं हो सकता साहब, नहीं हम नहीं बन सकते शासक। फिर यूपी आते हैं, यूपी में सत्ता बनाते हैं, मेहनत करते हैं, और बाद में जब सत्ता बन जाती, बहन मायावती जी को मुख्यमंत्री बना बना करके उस सेम डे कहते हैं मायावती जी हम मुझे नागपुर की टिकट कटवाओ। कहते क्यों? अरे अभी तो मुझे आप आज ही तो मैं सीएम का चार्ज लिया है, आप कहाँ जा रहे हो हमें बताओ। वो कहते नहीं तुम शासन करो, मैं जाऊँगा नागपुर। क्यों? मुझे जाना है नागपुर। बहन जी ने टिकट मान्यवर काशीराम साहब का टिकट नागपुर का किया, और मान्यवर काशीराम साहब नागपुर में जाके बोलते हैं हो सकत है, हो सकत है, हो सकत है, हो सकत है, हो सकत है। मतलब 5 बार उन्होंने ये सेंटेंस को बोला है, हो सकता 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 है। वो महाराष्ट्र के लोगों को बताया सफलता का सिद्धांत। तो जो एक पाल फेरेरो का सिद्धांत जिससे कि नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता, यहाँ 50 साल से कुछ नहीं हुआ भाई, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले बाबा साहब चले गए, फिर आरपीआई आई, वो सब चले गए, सब कुछ फेल हो गया, फिर मौर्य साहब आई, सब फेल हो गए, नहीं हो सकता। तो काशीराम साहब के सामने जब ये प्रश्न आया तो काशीराम साहब ने कैसे हैंडल किया इस प्रश्न को, हो सकता है। तो फिर आज फिर हम आ गए हैं वहीं जीरो पे, जहाँ से चली थी मान उन्नीस सौ चौरासी पे चली थी बहुजन समाज पार्टी। लेकिन लेकिन एक बात है गजेंद्र जी, मान्यवर काशीराम साहब ने सोते हुए शेरों को जगाया, सोते हुए शेरों को, और वो जागे हुए कम से कम एक करोड़ सत्रह लाख शेर अभी भी बहुजन समाज पार्टी के साथ है। मैं बड़े डेटा के साथ ये बात कह रहा हूं। जीरो सीट आई है, एक सीट आई है, लेकिन एक सीट, लेकिन यूपी में एक करोड़ सत्रह लाख लोगों ने, जो जागे हुए शेर हैं, उन्होंने वोट डाला है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है, ये एक करोड़ सत्रह लाख शेर, ये बहन मायावती जी की अगली रणनीति का इंतजार कर रहे हैं। जब सफलता मिलती है तो फिर जो जिस जितनी मेहनत की थी वो सब लोग भूल जाते हैं, सिर्फ सफलता वो सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन जब असफलता मिलती है तो हार के कारणों को लोग गिनाना शुरू कर देते हैं और सारे पिछला किए धरे पे अच्छे से अच्छे व्यक्ति को का पानी फिर जाता है। और जब आप काम करेंगे तो सफलता और असफलता मिलती रहती है। तो विचार मंथन हुआ, हार के अलग-अलग कारणों पे चर्चाएं भी हुई, बहुत सारे कार्यकर्ताओं ने, वो आप जानते हैं मीडिया में ऑलरेडी वो सब कहा है, बहन जी ने भी कहा है, सभी नेताओं ने भी कहा है। हाँ, रणनीति बदली हुई रणनीति पे भी कुछ रणनीति पे चर्चा हुई, लेकिन सारी रणनीतियां तो कहीं नहीं जाती, ना बताई जाती हैं। रणनीति तो वही है जो अप्लाई की जाए, जब परिणाम आ जाए तो लोगों को पता चल जाएगा। हाँ, अब बहुजन समाज पार्टी नई रणनीतियों पे काम करेगी और नए तरह से लोगों को जोड़ने पे काम करना शुरू कर दिया गया है। जैसे फॉर उदाहरण के लिए कि एक जिला में तीन या चार अलग तरह के अध्यक्ष बनाए जाएंगे, अलग-अलग एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी और प्रबुद्ध वर्ग, अलग-अलग समाज के अध्यक्ष बनाए जाएंगे। ये एक नया कदम है जो कि पहले भी हुआ करता था, अलग-अलग समाज के लोगों को आ, कहीं ना कहीं उसमें डेविएशन हुआ था, उसका नुकसान भी हुआ। बहुत सारे परिणाम हम आप देख ही रहे हैं, तो बहुत भारी नुकसान हुआ है, उससे निराशा भी हुई। तो कहीं ना कहीं सबक लेकर के गलतियों से अब नई रणनीतियों के साथ बीएसपी काम कर रही है।
लेकिन सर आप लोग तमाम लोगों को बड़ी उम्मीद थी कि बदलाव होगा समीक्षा बैठक का, बड़े लेवल पे बदलाव होगा, लेकिन सर वही फिर घिसे पिटे वही चेहरे वही लोग इधर से उधर वही कर दिया सबको सर वही।
हम्म। गजेंद्र जी, कहूं अगर कहूं अगर कहूं तो घर के अंदर वाले पीटेंगे, अगर ना कहूं तो घर के बाहर वाले पीटेंगे।
हम्म।
तो बेटर क्या है? ये एक फैज़ अहमद फैज़ की गज़ल वो है, एक वो है। तो फिर बेटर ये है कि घर वालों की ही मार खा लो, ठीक है ना, और कह दो कि क्या क्या हमें करना चाहिए, क्या क्या कमियां रह गई।
हम्म।
मैंने पहले भी आपसे कहा था क्या कमी रह गई, देखो और सुधार करो। तो अब कहीं ना कहीं जैसे ब्राह्मण समाज का वोट नहीं मिला, तो फिर देखना पड़ेगा कि वो रणनीति कामयाब नहीं हुई।